शात हो जाएं, सबसे पहले आप सब यहाँ आएं, हमारी बात सुने आएं, इसके लिए आप सब को दिल से धन्यवाद करता हूँ पिछले साल हमने भारत को जोड़ने की यात्रा गन्या कुमारी से एक श्मीर तक की थी नफरत के बाजार में महबद ची दुकान को लिए पीजेपी आरेसेस के लोग एक धं को दूसरे धं से लड़ाते हैं, एक जाग को दूसरे जाग से लड़ाते हैं, एक भाशा को दूसरे प्रदेश से लड़ाते हैं, एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश से लड़ाते हैं हम जोड़ने का काम करते हैं, वो नफरत भिलाते हैं, हम मुखबत भिलाते हैं। हमने पिछले हात्रा में लाखों में मुझाज की, सारे लोगों ने कहा कि हिंदुस्तान में नफरत नहीं काम करती हैं। हिंदुस्तान में मुखबत काम करती हैं, ये मुखबत का देश हैं, नफरत का नहीं है। मगर चुने हुए लोग हैं, भीजेटी के नफरत भरे लोग हैं। नरेंदर मोदी जी है, हमेज शाह है और यहां पे आपके चीफ मिनिस्टर है, जिनके दिल में पूरी दुनिया से नफरत है। वो सुमे उपते हैं, और उनके दिल में से नफरत मिदलती है। तो लडाई उनसे नहीं है, लडाई उनके दिल में जो नफरत है, उससे है। और आप जानते हो, आप जानते हो कि नफरत को भया, मैं तोड़ा कमजोर है, मेरी मरत करो तोड़ी, जानत रहो। तो नफरत को नफरत कभी नहीं काच सके। अगर किसी ने आपको कुछ गलत बोला, और आपने उसको कुछ गलत बोला, फिर वो फिर से आपको गलन बोलेगा, फिर आप बोलोगे, फिर वो बोलेगा। नफ centuries को सिर्फ मोःबस से कांटा जा सकता है और एक और बात समझे नफरट के पीछे दर चुपा होता है बात समझाएं? नफरट के पीछे दर चुपा होता है तो ये लोग देश में दर और नफरट कलाते है हमारा काफ दो नारे है नफरत के बाजार में मॉपद की दुकान और दूसरा नारा दरो मत दरो मत किसी से नहीं दरो दरो मत काइस भी हो गजा है दरो मत आप यहां से क्या है असलाम मेह तोल्ह सuição साथ आपको बटाता हूं वह यहां पर आपके चीफ प्लिस सब्चूहटा नफरत चलाते हैं, दर चलाते एंगे मगर बात बहाँ रूखती है जैसे आप जैसे आसलाम में नफरत पहलती है डर पहलता है आपके चीफ में इसकर आपकी जमीन चोरी कर लेते हैं आप बहांद खाओ सुपारी का बिस्निस इसके अंदर उनका आप सुबह उठो वो नफरत खलाते हैं और जब आपी दरुदर देखते हो आपके जेब में से कट पैसा निकाल के नहीं जाते हैं तो ये का काम है देश का सबसे फ्रश चीफ मिनिसटर घ्यक्रिकर गाजी रंगा बंचा पर जमीन लेवी अब आप वहां पर गाजी रंगा जावगे राइनो देखने जावगे पता लगेगा चीफ मिनिस्टर जी पूरी वहां पर जमीन शाम को पान खाओगे पता लगेगा वहिया चीफ मिनिस्टर का पान मीडिया देखोगे टीवी देखोगे टीवी के पीसे चीफ मिनिस्टर तो जो भी आपको टीवी वाले मीडिया वाले बता रहे हैं वो ही बता रहे हैं जो आसाम का चीफ मिनिस्टर चाता है अच्छा का चीष मिनिस्टर आसां के चीष मियूश्टर का कंप्रोल इसके हात में? नहीं भाई-ктमिच्छा के हात में क्वाल तो अगर इसने चुबी कहा की अमिच्चा के खिलाव's क्यू भी कहा इसको इसको वनएक नब कर्या कप, तो पाइट समझो गगोई जी चीक मिर्स्टर थे, जो आसाम चाहता था, गोगोई जी करते चेए, हमने कभी नहीं कहा, हमने गोगोई जी को, गोगोई जी हमारे गुरु थे, कि हमने कभी नहीं का आप वह करोगे आप ऐसे करोगे आप यह करोगे कभी नहीं का और किसी कॉंग्रेस के दिल्ली के नेताने नहीं का क्यूंकि हम चाहते हैं कि असाम असाम से चले अब यह लोग अमिऴ साथ, आमेश्य करना क्या चाती है, आपको यह समझता है यह मुझे गमसा दो, यह यह के गमसा है侈, यह क्या है यह एक गमसा नहीं है ये ये असाम कच्चिन है, ये असाम की हिस्ट्री कच्चिन है, ये असमीन भाषा का रख्षप है, ये आपका स्वभिमान है, ये इसका अपमान कर रहे हैं। जब अमिच्चा फोन लगाता है और कहता है, एह मंदो, एह मंदो, कल तुम्हे ये करना होगा। और हमन तो कहता है, हंजी साब, मैं ये कल तुम्हे कर दूंगा, और ये असका अपमान हो रहा है। आपकी जो भाशा है, आपकी जो संक्रिती है, आपकी जो हिस्वी है, इसको मिटाना चाहती है। जो आपके फुर्वजों ने कहा, जो उन्होंने आपको सिखाया, उसको मिटाना चाहती है, और असाम को नाध्वुर से चलाना चाहती है। हम ये कमीनी होने देंगे। हम ये होने नहीं देंगे, असाम को असाम से चलाया जाएगा। और इस कम्षे की इंसल्थ होगी। ये मेसिज में आपको देना चाहता हूँ। यात्रा मनिपूर से शुरू हुई। मनिपूर से क्यों शुरू हुई। क्योंकि BJP की विचार धारा ने, RSS की विचार धारा ने मनिपूर को जला दिया। ऐश तक हिंदुस्तान काॉपर धान मनिंपूर नेगे। 6-7 महिवे हो गए जानों लोग मरे हैं। काहुं के काहुं दगये हैं। असे क्योरू से का मनिपूर नेगा। मनिपुर से हरुनाचल, हरुनाचल से नागालैंड, नागालैंड से असाम। असाम से पेंगोल, बेकोल से उडिसा, धारकन, चंतिजगर, महराश्यता तक और हम एकी चीज कह रहे हैं। यह देश, मोहपत का देश है। यह देश, मोहपत से आए जाएगा। नफ्रत से किसी का फाइदा नहीं होने वाला है, इंसा से किसी का फाइदा नहीं होने वाला है, आप आये, आपने मेरी बात चुनी, और जो पैसिक में आपको दे रहा हूँ, आप इसको फेलाओगे, आप अपने बाई देनों से कहोगे, दोस्तों से कहोगे, नफ्रत से कुछ एक पीएस इसको कहते हैं उसका कंटोलर बिल्ली में बैठा है और वो बेश का सबसे बड़स चीप पिनिस्टर है पता नि कहां से इसके दिफाग में आइडिया आ लिया कि वो राउल नादी को डरा सकता है जितने केस लगाने में उपर लगादो कोई पर नी पढ़ता मुझे में भी यपी से नी परता मुझे मुझे कोई परती परता मुझे जो बने लो, मैं बता हूँ आपको, इक बाद बताता हूँ, एक देना ही मेरे पास, केस लगा दिया, केस अरवा दिया, मैंने अदानी के बारे में बार्सन दे दिया, बाद लमस्त, दिखा होगा आप में, अदानी जी के बारे में बासन दे दिया, अब मोदी जी के एक खास दोस्त न हो, दोस्ती है, तो रहो ने कहा भाई, दोस्त को तो बचाना पड़ेगा, मैंने उपर केस लगा दिया, पार्लमेंट से निकाल दिया, कहा कि भया, राहूल गांधी की लोगसवा की दश्यता गर्द करतो, कर दिया, फिर मेरा घर ले लिया, सत्कारी घर है, घर ले लिया, जब भर दे में आये, मैंने कुशिचिवन को चानी दिया, और कहा दिगो भया, ये तुमारा घर है, मुझे ही घर दी किने, उठाद ले मेरा घर पका कहा है, मेरा घर हिंदुस्तान के हर नागरी के जिल में है, उठे तुमारे घर की ज़रूरत ले है, मेरे अचाम में लागो घर है, मेरे औरिसा में लागो घर है, मेरे उस्तर पदेश में लागो घर है, उन्हे घर की कोई ज़रूरत, आपने इतना प्यार दिया किसी ने जिल से आखों के दोगा जखताओं नमस्टाट जाइख जाइख भाइख गंगी भाइख गंगी भाइख गंगी भाइख जाइख